Hello guys, मैं Rakshit, आपका स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल में। भाई सामने जो आप गाड़ी देख रहे हैं यह है Tata Nexon X M S model. तो इस गाड़ी की बात करें तो भाई फाइव स्टार सेफ्टी रेटिंग मिल जाती है। जो जो सेफ्टी की तरफ जाते हैं, जो जो सेफ्टी को फर्स्ट प्रायोरिटी मानते हैं, वो इस गाड़ी की तरफ डेफिनेटली जाते हैं। तो भाई अगर हम लोग मॉडल की बात करें तो ये एक्स एम एस मॉडल है और बहुत कोई ऐसे भाई कंफ्यूज होते हैं कि एक्स एम मॉडल लूँ या एक्स एम एस मॉडल लूँ। तो आज उस कन्फ्यूजन को दूर करने वाले हैं, क्योंकि भाई डिफरेंस की बात करें तो इसकी हम लोग प्राइस पड़ जाती है eight lakh sixty eight thousand ex showroom price, और एक्स एम मॉडल की बात करें तो उसकी प्राइस पड़ जाती है हमें एट लाख सिक्सटीन थाउजेंड। तो डिफरेंस की बात करें तो डिफरेंस आती है फिफ्टी टू थाउजेंड की, मतलब बावन हज़ार की डिफरेंस आती है, ज़्यादा की डिफरेंस आती नहीं है। हाँ, बावन हज़ार में जो जो पांच फीचर्स हैं जो एक्स एम एस में हमें मिल जाती है वो आपको बताने वाले कि क्या क्या फीचर हमें एक्स्ट्रा मिल जाती है जो कि इसको वैल्यू फॉर मनी बना देती है। तो डिफरेंस की बात करें भाई एक्स एम और एक्स एम एस में, तो सबसे पहला डिफरेंस वो है सनरूफ। तो जैसे कि मॉडल में ही है एक्स एम एस, एस इसको सनरूफ को यहाँ रिप्रेजेंट करती है, तो हमें इसमें सनरूफ मिल जाती है इस मॉडल में, जो कि सबसे बड़ा और सबसे पहला हाईलाइटेड फीचर है एक्स एम एस की। तो हमारे पहला में आ जाती है इसकी सनरूफ, जो कि हमें एक्स एम मॉडल में नहीं मिलती है। ठीक है, अब दूसरे फीचर आ जाती है इसकी ऑटोमेटिक वाइपर्स, जो कि एक्स एम एस में मिलती है। जिसके जो आप वाइपर्स देख रहे हैं, ये जो आप वाइपर्स देख रहे हैं, इसमें हमें ऑटोमेटिक वाइपर्स मिल जाती है, जो कि एक्स एम मॉडल में हमें नहीं मिलती है। तो ये हो गया हमारी दूसरे फीचर। अब होती है हमारी तीसरी फीचर। तो भाई तीसरी फीचर भी देखा जाए तो बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट फीचर है, और मैं ऐसा मानता हूँ कि बेस से एक ऊपर के मॉडल में अगर वो फीचर दे दिया जाता है तो वो बाइक सोने पे सुहागा हो जाता है। तो भाई इसकी थर्ड फीचर है ऑटोमेटिक हेडलैम्प। तो भाई बेस से एक मॉडल ऊपर में हमें एक्स एम एस में ऑटोमेटिक हेडलैम्प मिल जाती है। ये जो आप इसके हेडलैम्प्स देख रहे हैं, इसमें हमें ऑटोमेटिक हेडलैम्प्स मिल जाती है, जो कि एक्स एम मॉडल में हमें नहीं मिलती है। तो ये हो गया हमारी तीसरी। अब इसकी जो फोर्थ नंबर की फीचर है ये वो है इसकी automatic O R V Ms. जो आप ओ आर वी एम्स देख रहे हैं, ये ऑटो फोल्ड वाली auto fold auto unfold O R V Ms है। जैसे मैं आपको एक बार दिखा दूँ, ये आप देख सकते हैं इसकी ये की है। तो इसकी जो ओ आर वी एम्स है, जैसे ही हम गाड़ी को लॉक करते हैं ऑटोमेटिक फोल्ड हो जाती है, और अनलॉक करने पे ऑटोमेटिक अनफोल्ड हो जाती है। तो ये थी इसकी फोर्थ फीचर, जो कि हमें एक्स एम एस में मिलती है, एक्स एम में नहीं मिलती है। तो अब जो फिफ्थ है, जो लास्ट वन है, वो लास्ट वन है इसकी स्टीयरिंग कंट्रोल्स। तो गाड़ी को हम लोग करते हैं अनलॉक, जैसे कि अभी अनलॉक ही है, ये आप देख सकते हैं। पहले एक्स एम मॉडल में स्टीयरिंग कंट्रोल्स आया करती थी, फिर बाद में जो डी आर एल इसमें डाल दिया गया, इसके हेडलैम्प में थोड़े चेंजेस किए गए, उसके बाद इसमें स्टीयरिंग कंट्रोल्स लाना बंद कर दिया गया एक्स एम मॉडल में। लेकिन हाँ, एक्स एम एस में स्टीयरिंग कंट्रोल्स देना कंपनी ने चालू किया है। तो ये आप देख सकते हैं एक्स एम एस मॉडल है जो ये खाली खाली नहीं लगता है, इसमें हमें स्टीयरिंग कंट्रोल मिल जाती है। तो ये थी हमारी फिफ्थ फीचर, जो कि एक्स एम और एक्स एम एस में डिफरेंस है।
तो भाई प्राइस की बात करें तो ज़्यादा डिफरेंस पड़ती नहीं, सिर्फ बावन हज़ार की डिफरेंस पड़ती है। और बावन हज़ार में आप देख सकते हैं बहुत ही ज़्यादा काम के फीचर्स हमें मिल जाती है। और एक बार आपको सनरूफ दिखा देते हैं जो कि इसकी सबसे मेन हाईलाइटेड और जो कि मैंने इसको पहले ही बताया। तो भाई सनरूफ इसकी बहुत ही ज़्यादा खास है। और इंडिया में भाई बात करें तो नौ लाख में सनरूफ भी दे देना टाटा ने भाई कमाल कर दिया है, जिसके कारण इस गाड़ी की डिमांड बहुत ही ज़्यादा है। इसकी वेटिंग पीरियड की बात करें तो साल भर तक इसकी वेटिंग पीरियड चल रही है और लोग इस गाड़ी के लिए वेट भी कर रहे हैं क्योंकि भाई बहुत ज़्यादा स्पेशल बनाया गया है। चलिए इसको कर लिया हमें ऑन और आपको सनरूफ दिखाते हैं। ये आप देख सकते हैं। तो यही है इसकी सबसे हाईलाइटेड फीचर जो कि Xms में मिल जाती है और Xm में हमें नहीं मिलती है। तो भाई मैं उम्मीद करता हूँ आपको सारा आइडिया मिल गया होगा और अगर इस वीडियो में आपको सारा डिफरेंस समझ में आ गया होगा कि क्या क्या आपको डिफरेंस मिल जाती है तो वीडियो को आप लाइक कर सकते हैं, चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। वीडियो देखने के लिए thank you so much.